नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। और बात करें chief justice of India D Y Chandrachud एक बार फिर बहुत शानदार डिसीज़न के बीच में आए हैं चर्चा में। कुछ दिन पहले आपको पता है कि बंगाल हाई कोर्ट ने एक भर्ती, शिक्षक भर्ती रद्द कर दी, जो करीब पच्चीस हज़ार शिक्षक की भर्ती थी। उस फैसले पर रोक लगा दी है chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने। और क्या कहते हैं, ये पूरी खबर जानते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज बंगाल स्कूल सेवा आयोग के करीब पच्चीस हज़ार नियुक्तियों को रद्द करने के कलकत्ता हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ अपील पर सुनवाई हुई और देश के chief justice D Y Chandrachud की अगुवाई वाली बेंच ने इस दौरान पश्चिम बंगाल सरकार के पश्चिम बंगाल सरकार से कड़े सवाल पूछे। सीजेआई ने शुरुआत में बंगाल सरकार से पूछा कि उसने अतिरिक्त पद क्यों बनाए, वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों को नियुक्त क्यों किया, जबकि चयन प्रक्रिया को अदालत में चुनौती दी गई थी। और फिर कहा हाईकोर्ट के पास नौकरियाँ रद्द करने का अधिकार नहीं है। बहुत बड़ी बात कही है, हाईकोर्ट के पास नौकरियाँ रद्द करने का अधिकार नहीं है, ये कहा है। हाईकोर्ट के आदेश को ध्यान में रखते हुए बंगाल सरकार के वकील नीरज किशन कौल ने पूछा, क्या इस तरह के आदेश को बरकरार रखा जा सकता है? उन्होंने कहा, ये सीबीआई का भी मामला नहीं है, ये पच्चीस हज़ार नियुक्तियाँ अवैध हैं, टीचर चाइल्ड रेशियो सब कुछ गड़बड़ा गया है। फिर आगे क्या कहते हैं, स्कूल सेवा की तरफ से पेश सीनियर वकील जयदीप गुप्ता ने तर्क दिया कि हाईकोर्ट की बेंच के पास नौकरियाँ रद्द करने का अधिकार क्षेत्र नहीं है और उसके आदेश इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विपरीत हैं। जब सीजेआई ने पूछा क्या ओएमआर सीट और आंसर सीट की स्कैन की गई कॉपियां नष्ट कर दी गई हैं, तो उन्होंने पॉजिटिव तो उन्होंने पॉजिटिव जवाब दिया। इस दौरान सीजेआई ने पूछा कि इतने संवेदनशील मामले के लिए टेंडर क्यों जारी नहीं किया गया। स्कूल सेवा आयोग को चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की फटकार हैं, क्या कहते हैं। सीजेआई ने तब पूछा कि इन सीटों की डिजिटल प्रतियां रखना आयोग की ड्यूटी है। इस दौरान स्कूल सेवा आयोग के वकील जयदीप गुप्ता ने जवाब दिया, ये उस एजेंसी के पास हैं जिसे काम आउटसोर्स दिया गया था, आउटसोर्स किया गया था। इस पर सीजेआई ने पूछा, कहाँ सीबीआई को ये नहीं मिला, ये आउटसोर्स है, आपके पास नहीं है, क्या सुरक्षा प्रोटोकॉल का इससे बड़ा उल्लंघन हो सकता है? सीजेआई ने कहा कि उनको सिर्फ स्कैनिंग के लिए काम रखा गया था, लेकिन आपने उन्हें पूरा डेटा रखने दिया। आप ये नहीं कह सकते कि उन्होंने इसे ले लिया, लोगों के डेटा को रखने के लिए आप जिम्मेदार हैं। फिर क्या कहते हैं, सीजेआई ने तब पूछा कि आयोग ने आरटीआई आवेदकों से गलत कहा था कि डेटा उसके पास है।
कोई डेटा आपके पास है या बिल्कुल नहीं? इस पर वकील ने जवाब दिया, ऐसा हो सकता है। जब उन्होंने पूछा कि क्या हाईकोर्ट के निर्देश निष्पक्ष थे तो सीजेआई ने जवाब दिया, लेकिन ये प्रणालीगत धोखाधड़ी है। सार्वजनिक नौकरियाँ आज बेहद दुर्लभ हैं और उन्हें सामाजिक गतिशीलता के रूप में देखा जाता है। अगर उनकी नियुक्तियों को भी बदनाम किया जाता है तो सिस्टम में क्या रह जाता है? लोग विश्वास खो देंगे। आप इसे कैसे स्वीकार करेंगे? सुप्रीम कोर्ट में आयोग के वकील की दलील क्या ये क्या कहते हैं? आयोग की तरफ से पेश सीनियर वकील संजय हेगड़े ने कहा, हाईकोर्ट के फैसले में आयोग की ओर से अनियमितताओं के बारे में कुछ भी नहीं है। अगर हम बीच में एक पीढ़ी को खो देते हैं तो हम भविष्य के लिए सीनियर हेडमास्टर और परीक्षकों को खो देंगे। ये ध्यान में रखें कि उनमें से कईयों को कोई नोटिस नहीं मिला। उन्होंने कहा कि जब सिर दर्द होता है तो आप अपना पूरा सिर नहीं छोड़ते हैं। सीजेआई ने कहा, वो लंच के लिए पीठ के उठने से पहले इस पर विचार करेंगे। कहा सुप्रीम कोर्ट ने पिछले हफ्ते जो है कोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी है। मामला ये क्या है और जिसमें शिक्षक भर्ती घोटाले के सिलसिले में सीबीआई को बंगाल सरकार के अधिकारियों की जांच करने को कहा गया था। इसने जो है पच्चीस हज़ार से अधिक शिक्षण और गैर शिक्षण कर्मचारियों की नियुक्ति को रद्द करने पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने भी ये भी पूछा था कि क्या मौजूदा सामग्री के आधार पर वैध और अवैध नियुक्तियों को अलग करना संभव है, तो राज्य सरकार ने तर्क दिया, हाईकोर्ट ने नियुक्तियों को मनमाने ढंग से रद्द कर दिया। तो ये भर्ती जो रद्द हो गई थी, उस स्टेटमेंट को, उस आदेश को सुप्रीम कोर्ट ने फ़िलहाल के लिए जो है उसको रद्द कर दिया है। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का ये डिसीजन आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।